इनके मस्तक की चमक से चांद भी शर्मा गया, यह अट्रेक्शन हर चकोरी का हिया भर्मा गया, चंद्र मुखियों से गले मिलने का यह परिडाम है, चांद उनके मुख से उठकर इनके सिर पर आ गया, तो एक बार जोड़ दार तालिया आजये प्रगाले। मर्यादा पुर्शोतम प्रवराम के चांदों में परणाम करता हूं. मंज पर बहुत ही बड़े-बड़े कभी विराजमान है, मैं शभी को परणाम करता हूं. हमारे समख्च हम जैसे नवांकुरों के तमाम नवांकुरों के संदच्छक मंचीय कविता के देश के सबसे बड़े संगठन राठी के संगम के राठी है अध्य चादनी बाबू जी हमारे भाई रभी तिवारी जी अनुजेंद रभिया आप सभी उपस्थित हैं मैं आप सभी के उपस्थिती को पढ़ाम करता हूँ नीरज भीया ने अभी हमारे बारे में बहुत कुछ बताया लेकिन मैं इनकी किसी बात का बुरा नहीं मानता हूँ चुकि आधनी तुलसिदाज जी हमारे अगुआ है हम कवी कुनिबे के बड़े कवी हुए मैं उनकी दो पंकिया नीरज भीया को देता हूँ मैं इनकी बात का बुरा क्यों नहीं मानता हूँ तुलसिदाज जी ने कहा है कि तुलसिदाज जी बुरा नमानिये जो गवार कही जाए तुल्सी बुरा नमानिये जो गवार कही जाए जैसे घर का नर्दहा भला बुरा बही जाए तालिया आपके आनी चाहिए तालिया नहीं आई है तालिया कमजोर होती है तो हमारे पाउंक आपने लगते है चार पंक्तियां प्रभुराम के चाणों में पढ़ता हूँ चुकि आज के इसकारिकम का मुक्ष भी से यह रामारादना या मत समझो कभिता मुक्तक गीश सुनाने आया हूँ या फिर हास की फुल जर्यों से तुम्हें हसाने आया हूँ मैं आया हूँ राम प्रभु के चर्णों में वंदन करने आवद पुरी की इस मिट्टी को सीष चड़ाने आया हूँ अवद पुरी की इस मिट्टी को सीष चड़ाने आया हूँ शीय राम मैं सब जग जानी करों प्रणाम जोरी जुख पानी आप सभी को प्रणाम करते हूए प्रभु राम के लिए चार पंक्तियां पढ़ता हूँ हालन की राम का गुणगान करना तो वेदों के वसमें नहीं है वेद भी उनको नेति-नेति कहकेर के उनका गुणगान करते है लेकिन कहीं मयथरी सुन गुप्त जी ने लिखा कि राम तुम्हारा चरिट स्वहम ही काब्य है कोई कभी बन जाय सहतर संभात हूँ हम जैसे अकवी को उन्होंने कवी बना दिया चार पंकियां पढ़ता हूँ आप सभी का असरवाद चाहता हूँ राम क्या है राम राष्ट की है प्राणवाई और चेतना है राम राष्ट की है प्राणवाई और चेतना है राम राष्ट की है प्राणवाई और चेतना है राम बंद दिन हितकारी और दिनानात दुनिया के दिन पाते आप से ही ताउं है उत्ष्टता के हैं समूल रूप से संगा रखवा शोशितों के बंचितों के पीडितों के प्राण है邊 कर आम का विरोध जिसने भी किया मिट गया रामण वबालि दोनों इसके प्रमाण है वाँ वाँ और राम क्या है चार पंदिया कोई है तो राम है धर्म की धजाओं के द्रिडदंड मेरुदंड भाव जलयान यदि कोई है तो राम है स्रेश्च सुत ब्रात पती निप मित्र भूतल पे जग से महान यदि कोई है तो राम है दीन त्रान कारक उद्धारक सुधारक समस्त गुण खान यदि कोई है तो राम है समस्त गुण खान यदि कोई है तो राम है वो चवदा भुवन तीन लोक सब्त सागर में राम के समान यदि कोई है तो राम है और प्रभु राम कि चरणों में चार पंकियां और रखता हूँ एक मंत्र देता हूँ हमारे जीवन में बहुत सी चिंताएं हैं लेकिन चिंताएं कैसे समापत होंगी सिर्फ चिंतन कर लीजिए चार पंग्तियां पढ़ता हूं कि मन को सवाली रख किंतु हाथ खाली रख सुख दुख दोनों छोर राम जी को सौप दे मन को सवाली रख किंत हाथ खाली रख सुख दुख दोनों छोर राम जी को सौप दे और तन मन में उच्छा खुसियां मिले अथा जिस पे चले न जोर राम जी को सौप दे और अंतस में भी तराग मन में बसे प्रयाग अंतस में भी तराग मन में बसे प्रयाग दो पहार साम भोर राम जी को सौप दे दो पहार साम भोर राम जी को सौप दे होगा भवसिंद पार सोच मत बार बार सोच मत बार बार होगा भवसिंद पार जीवन की बाग डोर राम जी को सौप दे जीवन की बाग डोर राम जी को सौब दे क्यों कि क्रूर काल आकर कपाल पे सवार होगा कोठी कार कार खाने काम नहीं आएंगे क्रूर काल आकर कपाल पे सवार होगा कोठी कार कार खाने काम नहीं आएंगे और पुत्र पुत्री वा पतो हूँ पास के पडोसी तक प्रान कहां जा रहे हैं जान नहीं पाएंगे दौर पर दूर से ही देखके दुआई देंगे दौर पर दूर से ही देखके दुआई देंगे दवा दया दिखलाएंगे दवा न दिलवाएंगे दया दिखलाएंगे दवा न दिलवाएंगे और कर ले प्रणाम राम राम आठोयाम जप तेरे सारे काम प्रभू राम ही ब बनाएंगे इस दुनिया में सिर्व राम ही सत्य हैं इसी लिए जब आदनी मर जाता तब भी उसके कान में कहा जाता है राम नाम सत्य है मेरी एक कामना है ये है जे प्रधान का रंग बाब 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 तुलसी राजी ने कहा है कि चित जल पावक गगन समीरा पंच अलचित यह अधम सरीरा अभी मैं इस पंच भूत के इकठा होने से आपके समझ खड़ा हुआ हूँ लेकिन मेरी कामना है जब य प्रभू राम जी के कि अगनी जो बनू तो जलू आरती की बाथी मद्द जूमो नचू राम जानकी की अगवानी में अगनी जो बनू तो जलू आरती की बाती मत जूमू नाचू राम जानकी की अगवानी में और यद जल बनू राम जी को नहलाओं घुल मिल जाओं माई सर्यू के पानी में और यद जल बनू राम जी को नहलाओं घुल मिल जाओं माई सर्यू के पानी में बादल बनू तो छाया करू नित अवद में वायू बनके समाऊ हर संत बानी में भगवान राम की नगरी में हर मंदिर में राम कथा प्रतिदिन होती है कि बादल बनू तो छाया करू नित अवद में वायू बनके समाऊ हर संत बानी में माटी जो बनू तो आप भक्तों की चरण रज उड़ता फिरू में राम जी की राजधानी में और कुछ पंक्यां पढ़ देता हूँ अभी चलिए अधी पर पढ़ देता हूँ अभी कुछ लोगों को निमंत्रण दिया प्रभूराम ने बुलाया लेकिन नहीं आए अब पता नहीं दुरुभा के साली है और सौभा के साली है मैं वहीं से कुछ ब्यंगे उठाता हूँ चुकि व्यास ब्यंगे करका भी हूँ दो चार पंक्तिया हो जी में पढ़ देता हूँ अब देखिंत मैं नहीं है मैंने कहा कि नबीरी पी ना तो सुणती मलो तूम हम जोश्राह इच फेसें प्रभू राम आये अजया चलो तुम प्रभूराम आये हैं तो जो ख्वावा रहे फिर वुविश्वास मिलगा जो ख्वावा रहे फिर वुविश्वास मिलगा अबै होई कुछ और आभास मिलगा जो ख्वावा रहे आप लोग संकेत समझ रहे होगे जो ख्वावा रहे फिर वो विश्वास मिलगा अबै होई कुछ वाउर आभास मिलगा यह पीम के स्कीम फलिहान ऐसन प्रधान मंत्री आवास योजना यह पीम के स्कीम फलिहान ऐसन जगत के पिता का भी आवास मिलगा जगत के पिता का भी आवास मिलगा जो ख्वावार है फिर वो विश्वास मिलिगा अब होई कुछ वाउर आभास मिलिगा यह पीम के स्कीम फलिहान आइसन जगत के पिता का भी आवास मिलिगा जगत के पिता का भी आवास मिलिगा और सिया राम जी का मिथक जी बताएं पिछला पिछली घटना याद किजिएगा कि सिया राम जी का मिथक जी बताईन हर एक काम मैया अडंगा लगाईन और जी पैदा हुए तक का परमान मांगिन प्रभु राम किसी नीदी निकाले में पढ़े थे जी पैदा हुए तक का कि पैदा हुए तक को परमाण मांगें, प्रभुराम उनौहु का उद्ध्या बलाईन, प्रभुराम उनौहु का उद्ध्या बलाईन, इस स्वाचत है, आपका बहाणा बनाई, गयोत बुरा, ना गयोत बुराई, यू नेउता नहीं, गुल भरा आही हसिया हमारे एक कहावत है कि न लीलते बनता है न उगलते बनता है यू निवता नहीं गुल भरा आही हसिया अयोध्या भला कउन मू लई के जाई बहुत अच्छे और अंतिम चार पंतिया पढ़ता हूँ अगर कुछ अच्छा हो गया हो तो गंगोर तालियों से विदा कीजिएगा अयोध्या मा आगे न मनाई हमाई है बहुत जल्दी जल्दी हम लोग आए मैंने सुचा पहले प्रवराम जी के दर्शन कर ले तीन घंटे लगे आदनी रभी भया तब मैंने भीर देखी 14 को आया तो तो बहुत जल्दी हो गय थे भीर दिनो दिन बढ़ती जा रही है अयोध्या मा आगे न मनाई हमाई है पंक्तिया शुनियेगा आदेस दीजियेगा जिर मंतब से मैंने लिखा है मुला कुछ जने कही रहे हुई नाई है अगर राम जी के बलाए नाई हो तो फिर तुमका यमराज जी खुद बलाई है